सो गाइस, हमारे सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था पिछले वीडियो में कि Moving Average पर रोबोट बनाने के लिए, तो आज मैंने दो Moving Average का यूज़ किया है, एक पाँच का और एक बीस का। तो आज मैं दो ईएमए का यूज़ करके रोबोट बनाने वाला हूं। तो इस वीडियो में गाइस आप सभी को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, तो वीडियो को पूरा देखें, जरा सा भी स्किप मत करिए। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं अपने एफएक्स टीमा पर। अभी मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आपको Moving Average का यूज़ करके एक सिंपल रोबोट बनाना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर आपको नो ट्रेड लेना है और जो नो ट्रेड की कंडीशन रहेगी वो कुछ इस तरीके से रहेगी। ग्रुप मोड वो कुछ भी चेंजेस नहीं रहेगा, फिल्टर बाय टाइप बाई और सेल दोनों के लिए रहेगा। तो इसको कर देते हैं सिंपल अपडेट। सबसे पहले हमें फंक्शन लेना है नो ट्रेड का, ठीक है। यहाँ पर जो सेटिंग रहेगा वो कुछ इस तरीके से रहेगा। अब देखिए नो ट्रेड आपको कहाँ से लेना है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा नो ट्रेड, ठीक है। ये हमारा नो ट्रेड हो गया। अब उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए ईएमए बाई, तो यहाँ पर हम बाई का कंडीशन लेंगे। ये ये जो हमारा ईएमए बाई है ये कंडीशन है, ठीक ना, ये येलो कलर का। अभी मैं इसका सेटिंग दिखा देता हूँ। इसको मैं डबल क्लिक जैसे ही करूंगा तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने इंडिकेटर लिया है, Moving Average लिया है, एक्सपोनेंशियल Moving Average फास्ट, यहाँ पर मैंने पीरियड डाल दिया है ताकि हम आ, रो, ताकि हम रोबोट की इनपुट से सेटिंग चेंज कर सकें डायरेक्ट Moving Average की। और फिर उसके बाद यहाँ पर मेथड मैंने एक्सपोनेंशियल रखा है, अप्लाई प्राइस क्लोज प्राइस में मैंने रखा है, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए मैंने इसे इधर बड़ा बताया, इधर छोटा बताया, ठीक ना। अभी तो यहाँ पर देखिए मैंने ई एम ए स्लो लिया है, ये एक्सपोनेंशियल और फिर उसके बाद क्लोज प्राइस, तो ये हो गया। ये पूरी सेटिंग सेम कुछ इस तरीके से रहेगी। फिर उसके बाद हम लोग आते हैं चेक डिस्टेंस पे। ये वाला आपको कहाँ से लेना है, ये आपको मिलेगा यहाँ चेक डिस्टेंस। ये देखिए ये जो चेक डिस्टेंस है ये है। अब इसका सेटिंग क्या रखना है हमें, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। इसका जो सेटिंग रहेगा वो कुछ इस तरीके से रहेगा। इंडिकेटर जो है, इंडिकेटर Moving Average अपना अपन ईएमए फास्ट इसको इसके साथ ऐसे कनेक्ट कर देंगे। आपको अपना कर्सर जो है इसके ऊपर रखना है, राइट क्लिक जैसे करेंगे तो ये बॉक्स खुल जाएगा और ईएमए फास्ट ये मैंने कनेक्ट कर दिया। एक्सपोनेंशियल देखिए, एक्सपोनेंशियल ही रहने देंगे, क्लोज प्राइस ये हो गया। फिर उसके बाद सेकेंड में आएंगे यहाँ पर दूसरे लेवल लोअर में, यहाँ पर अपना रोबोट अपना दूसरा Moving Average रहेगा, ये अपना पहला Moving Average, ये अपना दूसरा Moving Average. देन उसके बाद यहाँ पर देखिए हमारा यहाँ पर हमने डिस्टेंस डाल दिया कि कितने डिस्टेंस के बाद हमें ट्रेड डालना है, ये है यहाँ पर। तो हमने यहाँ पर दोनों Moving Average को डाला है। फिर उसके बाद लास्ट में यहाँ पर हमने डिस्टेंस डाला है कि कितने डिस्टेंस के बाद ट्रेड लेना है। कभी कभी क्या होता है, आपने देखा होगा कि जैसे ही Moving Average क्रॉस ओवर करता है, लेकिन क्रॉस ओवर करने के बाद फिर वो मार्केट ऊपर चला जाता है, जिस टाइम पे मार्केट साइडवेज चलता है तो उस टाइम पे आपका लॉस लॉस हो जाएगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर चेक डिस्टेंस का भी यूज़ किया है, ताकि डिस्टेंस से ये होगा कि एक हमें जब जैसे Moving Average क्रॉस ओवर होगा, हमें जब लंबा एक सेल का कैंडल मिलेगा तब हम वहां पर एंट्री लेंगे। तो यहाँ पर मैंने डिस्टेंस का भी यूज़ किया ताकि हमारा जो कंफर्मेशन है वो और ज़्यादा हो जाए। तो ये हमारा हो गया। अभी इसको कर देते हैं अपडेट। सेम टू सेम जैसे मैंने सेटिंग किया है आपको सेम टू सेम सेटिंग करना है। आपके पास फिर एक लास्ट में Source Code बन के तैयार हो जाएगा। आप चाहे तो उसे सेल कर सकते हैं मार्केट में, या तो फिर आप उसे यूज भी कर सकते हैं और अपने हिसाब से आप इसमें और भी कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। जैसे अगर आपको इसमें स्टॉप लॉस ऐड करना है तो वो भी कर सकते हैं। वो मैंने अपने जो क्लास लिया है उसमें मैंने बताया कि कैसे stop loss, take profit, trailing stop, ये सारा कुछ आपको ऐड करना है। तो आप आ, इसमें और भी अपने से अगर आप चाहते हैं कुछ मॉडिफिकेशन करना, ये तो मैंने जस्ट सिंपल बना दिया आपको सिर्फ एग्जाम्पल के लिए समझाने के लिए। और ये वर्क भी आपको मैं इसको टेस्ट करके दिखाऊंगा, काम भी बहुत अच्छे से करता है। और आ, बाकी अगर आप चाहते हैं इसमें कुछ खुद से ऐड करना तो आप उसमें ऐड कर सकते हैं। और ये वाला जो सॉफ्टवेयर है इसमें मैंने स्टॉप लॉस और टेक प्रॉफिट का यूज़ किया है। तो ये हो गया हमारा चेक डिस्टेंस। अभी हम आते हैं अपने दूसरे कंडीशन पे। देखिए तो ये जो हमारा है तीसरा, ये हमारा कंडीशन ही है, ठीक है। तो अभी मैं इसका कंडीशन दिखाता हूँ आपको। डबल क्लिक जैसे करूंगा, यहाँ पर देखिए जो सेटिंग है आपको सेम जैसा सेटिंग है हमारा वैसा ही पूरा सेटिंग रहेगा। ईएमए क्रॉस ओवर, जब ईएमए क्रॉस ओवर करेगा तो यहाँ पर हमने उसको बताया कि जब क्रॉस करेगा कैसे कैसे तुमको मैनेज करना है। तो फिर हमने यहाँ पर अभी एक और कंडीशन बताया क्रॉस ओवर का, ठीक है। तो अब इसको आ, सेटिंग ये आपने पूरा देख लिया, सब जितनी भी सेटिंग है आपको कुछ भी चेंज नहीं करना, जैसा मेरा सेटिंग है सेम टू सेम आपको वैसा करना है। तो अभी इसको कर देते हैं अपडेट। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक और यहाँ पर लिया है आ, कंडीशन, यहाँ पर आ, इसको मैं डबल क्लिक करता हूँ। जैसे डबल क्लिक किया देखिए आपको पूरा सेटिंग दिख जाएगा। जैसे मैंने सेम टू सेम सेटिंग किया है सेम टू सेम आपको वैसे करना है, कुछ भी चेंजेस नहीं करना, ठीक है। फिर आ, बाकी अगर आप श्योर हैं, अगर आपको एफएक्सटीमा आता है तो आप चेंज करिए, बाकी अगर आपको एफएक्सटीमा ठीक से नहीं आता तो फिर आप मत करिएगा। और बाकी अगर आपको चेंजेस करने भी हो तो आप दो फाइल बना लीजिएगा, एक जो कि आपका सिक्योर रहेगा और एक से आप छेड़खानी कर सकते हैं। ऐसे क्या होगा, जैसे अगर आप एक फाइल है उसी में अगर आप छेड़खानी करते हैं फिर आपको देखना पड़ेगा, फिर वापस से वैसा बनाना पड़ेगा, तो ऐसा तो जब भी छेड़खानी करें दो फाइल बना ले, एक को सेव कर ले और दूसरे वाले से काम करें। तो ये हो गया। देखिए हमारा अभी अपना चेक डिस्टेंस ईएमए में चेक डिस्टेंस जैसा कि मैंने बताया हमारा यहाँ से आपको लेना है, ये हमारा चेक डिस्टेंस है और यहाँ पर जैसे मैंने डिस्टेंस रखा है आपको सेम टू सेम वैसा रखना है, ठीक है। ये हो गया। अभी हम देखते हैं यहाँ पर वंस पर बार, वंस पर बार में कोई भी चेंजेस नहीं होता, जैसा है वंस पर बार वैसा ही रहता है। जैसे आपको यहाँ से लेना है वंस पर बार, यहाँ से ले आपको ऐसा पकड़ के ऐसा करके लाना है, ठीक है ना। ये वंस पर डे आ गया, वंस पर बार आपको लेना है। फिर वहाँ पर आपको देखिए बाय now का ऑप्शन लेना है कि मतलब अब बाई कर दो। इधर हमारा पूरा बाई के लिए कंफर्मेशन हुआ, हमने दिया कि ऐसे ऐसे हो तो फिर तुमको लास्ट में अभी बाई ले लेना है। तो देखिए बाई मैंने यहाँ से लिया और बाई का सेटिंग मैं अगर आपको दिखाऊं तो देखिए इसमें मैंने लॉट साइज कनेक्ट कर दिया ताकि हम लोग सेटिंग रोबोट की सेटिंग से डायरेक्ट लॉट साइज कम ज़्यादा कर सकें। स्टॉप लॉस मैंने इसमें डाल दिया ताकि हम अगर चाहें तो स्टॉप लॉस कम ज़्यादा उसको भी कर सकते हैं। टेक प्रॉफिट में मैंने, मैंने डाल दिया ताकि हम लोग कम ज़्यादा कर सकें। फिर उसके बाद हम लोग ने यहाँ पर अपने रोबोट का नाम डाल दिया है कि अगर रोबोट ट्रेड ले तो हमें पता चले कि हमारा जो रोबोट है उसी ने ट्रेड लिया है। तो ये हो गया अभी अपडेट। तो इधर वाला हमारा बाई का हो गया। अभी मैं आपको सेल का दिखाता हूँ। अभी देखिए सेल वाले में देखिए जो हमारा सेटिंग रहेगा सब कुछ सेम सेम ही रहेगा, कुछ भी चेंजेस नहीं रहेगा। ये जो है ये हमारा कंडीशन है, ये आपको यहाँ से कंडीशन लेना है। ये देखिए सेम सेम कलर है, मतलब ये कंडीशन देखिए हर एक चीज़ का अपना एक कलर है, आप कलर के थ्रू भी आप ले सकते हैं। जैसे इसमें देखिए इसमें कौन सा कलर है, इसमें थोड़ा सा येलो टाइप का कलर है, ठीक ना। तो येलो टाइप का ऐसा कलर आपको कहीं नहीं दिखेगा। देखिए हर एक सभी का अपना अलग अलग कलर है, तो आप कलर वाइज भी डिव-, अ, कर सकते हैं कि कौन सा। देखिए इन दोनों का सेम है, बस इन दोनों का सेम है, बाकी और इन दोनों का, क्योंकि एक्शन भी दोनों सेम है, इसके लिए दोनों सेम है, बाकी सब कुछ अलग अलग है। तो देखिए यहाँ पर अभी, अ, ये कंडीशन मैंने आपको दिखाया ईएमए का, सेम जैसा मेरा है सेटिंग वैसा आपको रखना है। फिर उसके बाद देखिए चेक डिस्टेंस, चेक डिस्टेंस में आपको दिखाऊं तो इंडिकेटर, Moving Average, ये जस्ट अपने को जस्ट अपोजिट करना है, ठीक है। M S C D fast, M S C D slow, Moving Average fast slow, ये ठीक ना। और यहाँ पर लास्ट में अपन डिस्टेंस रखेंगे, इसको कर देता हूँ अपडेट। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर हमारा फिर से एक कंडीशन आ गया, ये वाला कंडीशन, यहाँ पर हमने फिर से कंडीशन लिया है। Then उसके बाद जो सेटिंग है प्रॉपर वैसा ही आपको सेटिंग करना है और इसके बाद अपडेट कर देता हूँ। और गाइज अगर आप भी अपने स्ट्रेटजी पर कोई सॉफ्टवेयर बनवाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करिए, मैं उस स्ट्रेटजी पर सॉफ्टवेयर आपके लिए बना दूंगा। यहाँ पर अब आते हैं हम लोग, आ, इसका मैंने दिखाया आपको ई एम एस एल का, ये सेम सेटिंग जैसा है, सेम टू सेम ऐसा रहेगा। फिर उसके बाद हम लोग इसकी बात करते हैं अपन चौथे नंबर की, तो सेटिंग जो रहेगा सेम रहेगा, कुछ भी छेड़खानी नहीं करना आपको, सेम टू सेम ऐसा बनाना है। फिर उसके बाद चेक डिस्टेंस। और गाइज मैं अपना एफ एक्स डीमा का लाइव जो कोर्स है वो फिर से चालू करने वाला हूँ, तो अभी बहुत जल्द चालू नहीं करूँगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा और कुछ ज़्यादा प्रिपरेशन करना है ताकि आप लोगों को अच्छे से समझा सकूं। और मेरा ये व्यू है कि मैं आ, सभी ट्रेडर को, जितने भी हम इंडियन ट्रेडर हैं सभी को मैं सिखाना चाहता हूं कि कैसे सॉफ्टवेयर बनाया जाता है, क्योंकि हमारे साथ बहुत स्कैम हो रहा है अभी मार्केट में। मतलब कोई भी आकर के हज़ार डॉलर, दो हज़ार डॉलर कुछ भी कचड़ा रोबोट दे करके चला जा रहा है, हम परचेस कर लेते हैं क्योंकि हमें नॉलेज नहीं है। तो मैं चाहता हूं कि आपको कम से कम इतना नॉलेज हो जाए कि आप बुरे और अच्छे के बीच में फ़र्क कर सकें। तो आ, मेरा जो लाइव क्लास अभी स्टार्ट होगा उसमें आप लोग ज्वाइन करिएगा, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि कहीं आपसे वो वीडियो जो मैं लाइव आऊँगा वो कहीं आपसे छूट ना जाए। तो सबसे पहले देखिए गाइस, यहाँ पर चेक डिस्टेंस में हम लोगों ने सेम टू सेम बस ऐसे जैसा मेरा सेटिंग है आपको वैसा करना है। Then उसके बाद यहाँ पर वंस पर बार में तो कोई चेंजेस रहेगा नहीं, जैसा है वैसे का वैसा रहेगा। फिर उसके बाद हम लोग सेल का कंडीशन लेंगे, कहाँ से, यहाँ से सेल ना होगा, ठीक ना। अभी इसको डबल क्लिक करता हूँ और इसका मैं आपको इनपुट दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर लॉट साइज है, लॉट। अब यहाँ पर मैं इसको स्टॉप लॉस के साथ कनेक्ट कर देता हूँ, एस एल पिप्स और इसको टीपी टेक प्रॉफिट पिप्स, ये कनेक्ट किया मैंने और इसको कर देता हूँ अपडेट। ये हो गया, ठीक। अभी इसको हम लोग, अभी हमारा देखिए सॉफ्टवेयर बन के रेडी हो चुका है। जस्ट मैंने कुछ भी नहीं किया। अगर हम लोग इतना अगर कोडिंग करने जाते तो बहुत ज़्यादा मेहनत हो जाती है, लेकिन एफ एक्स डीमा की मदद से हमारा काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। अब मैं इसका आप लोगों को आ, Source Code दिखाता हूँ। जैसे अगर आपको Source Code चाहिए इसका तो कैसे वो ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने अभी एम क्यू फोर पर डाउनलोड किया और देखिए यहाँ पर अभी एम ए क्रॉस ओवर डाउनलोड हो गया। अब इसको मैं ओपन करता हूँ, देखिए Source Code ओपन हो जाएगा। देखिए एफ एक्स डीमा ये लिखा आया है हमारे सामने। और देखिए हमने जस्ट अभी थोड़ा सा मैंने वो सॉफ्टवेयर बनाया और देखिए तुरंत 15-20 मिनट में देखिए इतना सारा हमारा पूरा कोडिंग होके तैयार हो चुका है। तो एफ एक्स जीमा हमारे काम को बहुत ज़्यादा आसान कर देता है। अगर आपको सॉफ्टवेयर बनाना है, रोबोट बनाना है, तो आप एफ एक्स जीमा की मदद ले सकते हैं, क्योंकि सबसे आसान है उसमें। हाँ, चैट जीपीटी से भी बहुत सारे लोग बनाते हैं। अभी काम करते हैं, इसको अपन टेस्ट करके देखते हैं। तो सबसे पहले मैं इसका टेस्ट फाइल यहाँ पर मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। अब मैंने ऑलरेडी इसे अपने एम टी फोर पर डाल रखा है। तो यहाँ पर देखिए सिंपल Moving Average क्रॉस ओवर, ठीक ना, ये हो गया हमारा रोबोट। अब इसका मैं आपको इनपुट सेटिंग दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए lot size one, E M A fast, E M A slow, check distance, S L pips और टेक प्रॉफिट पिप्स, सारा कुछ यहाँ पर रखा हुआ है। एस एल टेक प्रॉफिट भी है। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे हम इसे टेस्ट करेंगे और हम इसे फॉरेक्स के मेजर पेयर पे चलाएंगे, जितने भी जैसे euro H D, G B P U S D, A U D U S D, इन सभी पेयर पे हम वन आवर के टाइम फ्रेम में चलाएंगे और इसका अभी हम लोग परफॉर्मेंस देखते हैं। देखिए अभी हमारा एक यहाँ पर सेल का ट्रेड लगा था, मैं आपको दिखाता हूँ। आ, ये देखिए यहाँ पर हमारा एक सेल का ट्रेड लगा था। ये देखिए मैं कर्सर जैसे रखता हूँ, सेल एक का लॉट लगा था G B P U S D में। देखिए हमारा टेक प्रॉफिट हिट हो चुका है। और यहाँ पर देखिए हमारा बाई का ट्रेड लगा था और बाई का ट्रेड देखिए हमारा प्रॉफिट में क्लोज हुआ है बाई का भी। तो अभी इसको मैं थोड़ा सा आगे फॉरवर्ड करता हूँ, फिर देखते हैं। देखिए यहाँ पर अभी हमारा एक सेल का ट्रेड लगा था जो कि स्टॉप लॉस उसका हिट हो गया, तो हमारा रोबोट ने ट्रेड को क्लोज कर दिया। अभी देखते हैं दूसरे ट्रेड को। अभी देखिए यहाँ पर फिर से अभी बाई का ट्रेड लगा था, देखिए यहाँ पर बाई का ट्रेड लिया और यहाँ पर क्लोज कर दिया। ट्रेड की एक्यूरेसी देखिए आपको देखने में सिंपल लग रहा होगा, बहुत सिंपल लग रहा होगा देखने में, लेकिन मैंने इसमें Moving Average और प्लस डिस्टेंस कि भैया जब Moving Average क्रॉस ओवर हो देन उसके बाद हमें डिस्टेंस भी मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि मतलब मार्केट साइडवेज चल रहा है, थोड़ा सा हमें क्रॉस ओवर मिला और हमने ट्रेड डाल दिया, ऐसा नहीं, चेक करके। तो देखिए इसका परफॉर्मेंस अभी थोड़ा सा और आगे बढ़ाता हूँ मैं। हमारे अभी तीन ट्रेड लगे हैं, चार ट्रेड, जिसमें से एक ट्रेड हमारा लॉस में बुक हुआ है और बाकी ट्रेड हमारे प्रॉफिट में बुक हुए हैं। तो इसका ग्राफ मैं आप सभी को दिखा देता हूँ, ऊपर है और इसका प्रॉफिट ये कुछ इस तरीके से है। और रिपोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो ये देखिए हमारा दो सौ छाछठ डॉलर, दो सौ छब्बीस डॉलर का हमारा माइनस गया, क्योंकि हमारा लॉट साइज एक का था। प्रॉफिट फैक्टर देखिए 3.71 का है और जो हमारा टोटल नेट प्रॉफिट है वो नौ सौ सैंतीस डॉलर का है। तो खैर ये तो मतलब कोई बहुत बड़ी स्ट्रेटजी नहीं हुई, बस जैसा कि हमारे व्यूअर ने कमेंट किया था कि आप सॉफ्टवेयर बनाइए ऐसा ऐसा, तो मैंने उनके लिए सॉफ्टवेयर बनाया। इससे क्या होता है कि मैंने जस्ट आपको एग्जाम्पल अभी बताया और आप इसके थ्रू चाहे तो आप इसको और ज़्यादा अपग्रेड कर सकते हैं, और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, और ज़्यादा कंफर्मेशन अगर आप इसमें डाल देंगे तो ये रोबोट और ज़्यादा बेहतरीन तरीके से काम करेगा। तो ये Source Code जैसा जैसा मैंने बनाया है, जैसा जैसा मैंने आपको बताया, और अगर आपको कहीं भी डाउट आता है तो मैंने जो क्लास ले रखा है पहले वो वीडियो सारी लाइव सेक्शन में पड़ी है। आपको क्या करना है, मेरे चैनल पर जाना है, वहाँ पर आपको लाइव वाले ऑप्शन में आपको पूरी वीडियो मिल जाएगी एफ एस चीमा का कोर्स वाला। वहाँ से आप सबसे पहले वो वीडियो देखिए, then उसके बाद आपको ये जो मैं अभी, आ, बता रहा हूँ रोबोट बनाना बिल्कुल आसान लगेगा आपके लिए। तो सबसे पहले वो वाली वीडियो देखिए अगर आपने नहीं देखा तो, और जिन्होंने देखा है उनको बहुत आसान लग रहा होगा और वो अच्छे से सॉफ्टवेयर भी बना रहे होंगे। तो, तो गाइस अगर आपके पास भी कोई डाउट है, कोई स्ट्रैटेजी है, अगर आप उसके ऊपर सॉफ्टवेयर बनाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में उसको लिखिए, मैं अगली वीडियो में उसको आपके लिए बना करके दिखाऊंगा कि कैसे उसको बनाना है। तो फिलहाल गाइस अभी मुझे इजाज़त दीजिए, मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।